हलो और वेलकम फ्रेंड्स आए जानते हैं कि स्पाइडर क्या होता है तो यहाँ पर मैं इसको उपन करता हूँ आप इसका यहाँ पर what is spider and web crawler यह दो चीजे हम समझेंगे तो देखिए when you search anything in a search engine search engine में आपको search करना है just like google और spider जो होता है वो crawl करता है अब यह spider क्या होता है इसको हम आगे समझते हैं पहले समझते हैं कि crawl की meaning क्या होती है देखिए crawl की वैसे meaning होती है रेंग ना लेकिन यहां रेंगने से मतलब नहीं है मतलब एक तरह से रेंगने सही है लेकिन समझते हैं इसको किस तरह के रेंगने की यह बात कर रहा है It means to say when we search anything on a search engine जब भी हम कोई चीज सर्च इंजन पर सर्च करते हैं Spider save an index of searching for father browsing दुबारा हमें browsing करनी हो तो spider उसकी एक index बना लेता है जो चीज़ें हम सर्च करते हैं ठीक है? और इसी को हम crawling कहते हैं ठीक है? और जो इसकी list बनाता है उसे हम क्या कहते है? जो search engine इसकी list बनाता है और save करता है जो index बनाता है उस बनाने का जो काम करता है search engine में उसे हम spider कहते हैं तो spider कोई मकड़ी नहीं होती है आप समझ सकते हैं